तो खमागणी देवी और सजनों मेरा नाम है शाम चौहान और सामने अपने हैं मार्थी सुजीगी की ब्रेजा जेट एक्स है पलस टॉप वेरियंट है और यह इस टीकी जो की नॉर्मल की मिलते है जो वही सुजीगी की हमेशास देती है वही अब डूल टोन की बात करें डू वह थोड़ी ओड लगती थी और यह जो ब्रेजा यह पूरी तरिक से फ्यूचर स्टिक आपको लगेगी डिजैन वे लिंग्विज की बात करें तो यहां पर आपको मिलता है इसका है फोग लेंब जो की फुली एलेडी है यह इसका है है एडलेंब जो की यह भी आपको 60-degree वाला camera है वह आगे वाला camera यहां पर मिलता है इस ग्रिल की जो बात की जए यह पहले की जो ग्रिल थी उससे काफी ज्यादा डिफ्रेंट और बहुत ही ब्यूटिफुल बनाती गई यहां पर इसकी क्रॉम की जो लाइनिंग यहां पर दी जाती है यह इसका मारूति का ल कि पाद की जाए है तो बहुत ही अच्छा आपको इसके बसको रेड़ मिलता है बहुत ही ब्यूटिफुल सके अफ़ो बनाया गया आप करें तो आरफ ला इंश के अंगर आपको टायर मिलते हैं, तो बहुत ज्यादा अच्छी तरीका से वेल्ड कवर दी जाती हैं, जिससे आपकी कार में रस्टिंग लगने की प्रोबलम्स हो है, वह काफी हद तक कंट्रोल की जा सकती है, और जैसे इंजन की भी प्रोटेक्शन इससे तो बिकोज यह एस्ट्वी है तो इसाब से इसे डिजाइन के गई है, साइड कलाइडिंग काफी बड़ी बड़ी इसके अंदर दी गए है, यहां पर भी दी गए है, और आर्च की उपर भी और साइड में डोर्स की उपर भी कितनी बड़ी बड़ी आप देख सकते हैं, अ बात करें, बात करें ऐन सलाइकIST के तो आपको पियाओ भी पेरिय करते हैं इसके अंदर जए ऑफ यह में देख सेज बात करें, गार्फ आपको साइज मिल जाता है, और वबांकी बीकोज अफ़ यह यह दूल टौर इसके पीजार दीजिसा काक फीर है, सबड़ी है, कैन बा प्रेटिटए से उन्दर बनाया गया उसका सेंस्पेंस्पेंसिन ट्राइला वो आगे वाले टैर शे भी ज्यादा है विकोच पिछछा जो पेसंजर बेटते हैं तीन बेटते हैं आपके दो ही पेसंजर बैठते हैं उसे साफ्जे से टोन किया है यह बी आपको पूरते किसे यहां पर बात करते हैं इसके पीछे की प्रोफाइल की पीछे की प्रोफाइल की बात करें तो पीछे की प्रोफाइल में आपको चार सिंसर इसके अंदर मिलते हैं चारो सिंसर आपको इस तरीके से बिजाइन करके दिये गए हैं जिसके कि आपको का जब भी आप बेख लो या कोई चीज आपके पीछे है तो आपको याची तरीके से बता सकें क्योंकि इस मामले में मारति शुजिके ने किसी पर अगय कोई कंजूशी नहीं किया बहुत सी कंपने हैं जो कि सिरफ और सिरफ दो ही पार्किंग संसर देती हैं इसके बाद बात करते हैं इसके वंपर की यहा पर अलग पैटन यूज किया गया है यह जो है यहां पर आप अपने नमबर प्लेट लगाएंगर यहां पर आपको इसका बेक केमरा देखने को मिलेगा बड़े बड़े एक्सरों में वह बहुत ही ब्यूटिफुल तरिके से यहां पर लिखा गया है ब्रेजा उसकी प्रमा नहीं उसका समूकी डिजbert विजांगर यह लो बटा ये आपको मिलता है अ कि यहां पर आपको मिलती है और स्मार्ट हाइब्रिड की बेंजिंग और स्मार्ट हाइब देटिंग दाती उसके साथ ही आपको इस तरफ आगर आप जब आपको वही बूटिफल तरह कि अरुटी त्रेकसी से डियांन पहले बूट लिड खोलने के लिए यहां पर आपको एक sensor दिया जाता है जिसे आप दबाऊगे तो बूट यूँ अनलोग हो जाएगा और यह खुल जाएगा अब बूट लिड की बात करें सबसे पहले यह वह पूरी तरीकर से वैल्ड कवर दिया जाता है यहां पर यहां पर आपको वैल्ड कवर यहां पर दिया गया है इस तरफ आपको मिलते हैं एक हुक जिसमें आपको भी अपना समान तांग सकते हैं या रख सकते हैं इसके अलाव यहां पर आपको एक लेंप भी दिया जाता है जो कि हैलोजन के अंदर दिया गया है सीट के बात करें तो सीट आ तो काफी अज चैजीन दीड में ने आपको दिया गया है व को स्वा आ इसके Q कि बात कर लेते हैं इसकेन्ड उपन्थ होपनी हो धर नहीं होती। पर फिर भी काफी अच्छी ओपनिंग इसके अंदर आपको मिल जाती है अब बात करते हैं डोट ट्रिम की सबसे बले हम डोट रिम की बात करें देखो यहां पर आपको soft touch material दिया गया जो की fabric है आपको किसी परकार की लेदर नी गया फैबरिक दी लेदर नी गया इसके बाद यहां पर यह बात करते हैं यहां तो थोड़ा सा और पिंड़र नी तोट सेट और अपको दिया गये है अब बात कर लेते हैं इसके पीछे की जो sheet है sitting position की बात की ज़ाई तो काफी अच्छी है और sitting की जो घाइश सपोर्ट है उसके हम बात कर लेते हैं सबसे बहूं ज़ेँभ Kentucky बात की ज़ाई थाइस पोड्म में प्रोब्लम नहीं होगी, उसके बाद जो यह जु आपको अजस्टेबल दिए गया है, दो हीडरेस्ट में यहाँ पर आपको एक आम्रेस्ट भी दिया गया है, जो कि महा भी खोल कर नहीं दिखा सकता है लेकिन यहाँ से आपकोम इन दिखा सकता है, पर बा दर्वाजे को करते हैं हम बंद एक वार थर्ड सुनिए दर्वाजे की तड़ आप सुनिए आपको मैसूस होगा कि एक निश्बूत कार का थर्ड वो कैसा होता है विकोज यह फूर स्टार रेटिंग के साथ आती है अब बात कर लेते हैं इसके थाइस्पोड की तो थाइस्प अब भरपूर इसके अंदर आपको मिलता है अब बात करते हैं यहां पर देखिए यह एक इसका ख दिया गया है जिसका आप कोई समान साहे तो कर सकते हैं उसे टांक सकते हैं पीछे की तरफ यहां पर आपको एसक वेंट दिया है यह इसका अर्जेस्ट है और क्वालिटी की तो काफी अच्छी है ब्लोवर की इसके निच्चे आपको टाइप A और टाइप C टाइप की चार्जिंग पोड दिये गये हैं मुवाइल के लिए आप अपना मुवाइल चाहे के यहां से चार्ज कर सकते हैं ग्रेफ हैंडल आपको यहां पर मिलता है जो की सोफ क्लोज है और यहां पर आपको य खुबी मिलता है जिसा पर ना समान कोई टांग सकते है अब लाइटिंग के बात करें तो यहां पर आपको एक99 धी जाते हैं पिछे के पैसे यह मेरे साबशाथ आपको इसके अंदर आह अंदर ओना है वी मिलता है पार्सल ट्रीं जो आपको यह ती गई है वो काफी अच्छी जो है पफि अच्छी इन ऐतेव्लि वाकी बात करते हैं यह एकल भी है गार हिसके बात करते है कि दरवाजे को करते हैं बंद आप देखी। इसकें पर आपको एक टीडसेंट अगए कर लोग कर सकोत अभी B देखें यह अन्लोग भी हो गई अब ड्राइवर डॉर की बात की जाए तो इसके ओपनिंग जो है मुझे पीछे वाले द्रवाजे से भी बहतर लगी और अच्छी लगी देखें फ्रेंड डॉर में वही आपको फेब्रिक मिलता है सौफ तच यहां पर ठीक है चार पार चार मिलता है अब बात करते हैं इसके ड्राइवर शीट की थाइसपोर्ट की बात कर लेते हैं सबसे बहले देखें थाइसपोर्ट जो है मैंने पहले पीछे दिखाए आपके पीछे की रोग में और अभी इसमें देखिए वही सेम तुशेम आपको थाइसपोर्ट मिलता और शी यह आप इसका push start stop button है बागी बात करते हैं इसके अंदर बेट कर कि अभी आपना सुनिए इसका door का जो था है डानबो सुनिए देखें कितना बहतरी थर जो है इसके अंदर आपको मिलता है गाड़ी है manual ठीक है automatic नहीं है लेकिन कुछ खास परक नहीं पड़ता वह सब के अपनी अपनी चोईस है सबसे पहले बात कर लेते हैं हम इसके material की जो इसका material है वह यहां पर देखें हाड़ प्लास्टिक यह इसके head of display का section यहां पर दिया गया है सुखी को हाड़ प्लास्टिक यूज किया गया है यहां पर आपको यहां पर आपको यहां पर काफी बड़ा है लेकिन इए कुल ठीक है इसके अंदर कुल्ड आपको अगला बॉक्स दिया गया है इस तरफ आपको मिलता है एक Sun Visor इसके अंदर आपको एक लेकिन अच्छी बात है कि यह उसों लाइट यहां पर दी गया है आप अपने हिसाब से चाहे तो ओन कर सकते हैं और आपको बीच में मिलती है जो कि वही है है और किसी परकार की भी आपको अधिया है यहां पर इसका संग्लास ओल्डर दिया गया है जो कि बहुत ही अच्छे तरीके से शॉफ्ट तरीके से ओपन और क्लोज होता है यहां पर इसकी मिलती है संग्रूफ सबसे पहले फैसनेवल एक फीचर है लेकिन कभी भी संग्रूफ से बाहर नहीं निकलना चीए जो कि आपकी सेफटी के लिए अच्छा नहीं है कल को कोई भी चीजों आपको आप से टकरा जाए जिससे आपको इंजरी आ सकती है या कुछ भी हो सकता है तो संग् यहां पर हजार्ट लेंप का एक option दिया गया है और यहां पर इसके एसी वेंट दिया गया है एसी वेंट की जो quality है material की वो मुझे अच्छी लगी design भी मुझे काफी अच्छा लगा यहां पर आप देख रहे हो यह जो अना यह फुल्लिक क्लाइमेट कंट्रोल यह यहां पर दिया गया है इसके जो कंट्रोल की बात की जाए तो यह भी मुझे काफी अच्छे लगे लोंग ट्रिम में आपको किसी प्रार की कोई प्रोब्लम नहीं होगी यहां पर आपको एक charging socket दिया गया है यहां पर आपको एक टाइप एक चार् स्वाइश मिलता है यह आपको handbrake मिलता है इसके बाद यहां पर आपको दो कफाल्डर मिलते हैं और यह इसका armrest है जो की sliding है कर सकते हैं आरेसिट के अंदर तो आपको बहुत ही कम स्पेस मिलता है उच खास पेस नहीं मिलता लेकिन इसके अच्छी बात है यह स्लाइड वसके आप अपने हिसाब से अर्जेस्ट कर सकते हैं और दोट्रेयम की बात की ज़ए तो वही सब चीज़े आपको मिलती है जो कि इस तरह आपको मिलती थी और किसी परकार की कोई changes नहीं है प्याइब को वहाँ पर मिलता है और तो आप बात कर लेते हैं इसके ही silent है अब बात कर लेते हैं steering wheel की steering wheel की बात कर लेते तो आपको fully यह leather wrapped मिलता है three spokes steering wheel है इसके अंदर आपको यह cruise control के button मिलते हैं इस तरह आपको MID के sorry music system के control दिये गए है यह आपको सुझीगी का logo दिया जाता है इस तरह आपको telephone के लिए control दिये गए है यह आपको वाइपर रेंसेंजिंग वाइपर मिलते हैं उसके control दिये गए इस तरह बात करें तो headlight के control यहां पर मिलते हैं आपको सभी तो steering wheel के बात करते हैं इसके सामने जो आप देख रहे हो इसके speedometer की speedometer के बात करें तो यह आपको analog और बीच में इसके MID मिलती है इस तरह आप देख रहे हो यह आपको RPM के control मिलता है और इस तरह बात कर रहे हैं आपको speedometer मिलता है इसके अंदर आपको काफी information मिल जाती जैसे information system या फिर आपकी MID है उसके control है वह आपको दिये गया है इसके अलावा आप इसके अंदर पनी fueling की नहीं देख सकते हो या fuel sorry range कितनी दे रही है वह सब आप देख सकते हो और भी काफी चीज़े इसके अंदर आप देख सकते हो अब बात कर लेते हैं इसके सबसे cool feature की जो की इस segment की जो इतनी जितनी विकार है उसमें सिर्फ इसी में मिलता है वह है इसकी head up display जिससे on करने के लिए यहां पर आप देख लिए यह पटन जाई से दबाना होगा यह देखे कितनी खूपशूरत यह जो है डिजाइन से इसे दिया गया कितना खूपशूरत यह ओपन होता है और बहुत बैतरीन फीचर मुझे तो लगता है क्योंकि यह जो फीचर है इस सेग्मेंट की किसी भी कार में नहीं दिया जाता है हां किया सेल्टोस में शायद आता है लेकिन वह सेग्मेंट फर्स्ट था लेकिन उसके बाद इसी में दिया गया है अब बात करें इसके सं रूफ की सं रूफ जो है उसे खौलने के लिए आपको यहां पर कंट्रोल दिया गया है यह इसकी सं रूफ जो की एक ही किलिक में पूरी ओपन हो जाती है बंद करने के लिए फिसे आपको इसे एक बर दबाने सो दबा कर रखना पड़ता है इसे आपको अभी तो जीरो स्पीड दिखाड़े और भी बहुत से फीचर जो इसके अंदर आपको यह दिखाता रहता है कि सेंटर कंसोल की बात की जाए और इस डिस्पिले की बात की जाए तो इसके जो सुरी पैस रिस्पोंस जो है ना वह मुझे काफी अच्छा लगा और अब बात कर लेता है इसके इंजन हुड की जो हिंजन हुड है उसे खोलने के लिए यह जो लिए यहां इसको दिया गया है इसे खोलने के लिए और अब इसका जो आपको दिखाता हूँ डिजाइन जो लेंगे वेजना इसकी बहुत ही ब्यूटिफल बनाए गया है कुछ लोग तो इसे रेंजरोवर से भी कम्प्लीट खाते हैं तो इसका इंजन का जो हुड ना यह बहुत ही भारी है जिसके इसकी सेफ ट्रेटिंग तो कंप्रम हो जाती जो कि गलोबन और एंड कैप में से दी गई है यह इसका फॉर स्लेंडर इंजन है यहां पर इस तरफ आपको बैंट्री मिलती है इस तरफ आपको यहां पर दिये स्टार जो रेटिंग है यहां पर आकर कंप्रम हो जाती है जो कि गलोबन एंड कैप में इसे मिली है तो बस यही था आज की इस वीडियो में ब्रेजाट जैडेक्साइप पलस डूल टोन के अंदर मैनुल ट्रांसमिशन के साथ कैसी लगी यह कार आपको और कैसी लगी यह कमेंट करके मुझे कमेंट में जरूर बताना और अगर वीडियो अच्छी लगी है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना हो तबता के लिए जय हिंद